फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल Hindi gk tricks पर। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं सिंधु घाटी सभ्यता को। इसके सभी जो भी प्रमुख स्थान थे उन सबको भी डिस्कस करेंगे। जो भी एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है सारे के सारे डिस्कस करेंगे, तो वीडियो के साथ बने रहिए। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए करते हैं शुरू। रेडियो कार्बन विधि के अनुसार, किस विधि के? रेडियो कार्बन विधि के अनुसार जो sindhu sabhyata का सर्वमान्य तिथि मानी गई है वो 2350 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व मानी गई है। अब देखिए ये तिथि बहुत सी किताबों में आपको यानी 2400 ईसा पूर्व से 1700 ईसा पूर्व भी मिल सकती है, लेकिन जो मैक्सिमम में है ये 2350 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व है। सिंधु घाटी की जो खोज की थी दयाराम यानी राय बहादुर दयाराम साहनी ने की थी। मोस्ट इंपोर्टेंट, राय बहादुर दयाराम साहनी ने की थी। सैंधव सभ्यता का जो कुल क्षेत्रफल था ये बारह निन्यानवे छः सौ वर्ग किलोमीटर था। बारह निन्यानवे छः सौ वर्ग किलोमीटर। sindhu sabhyata के पूर्व में हिंडन नदी, पश्चिम में दास्क नदी, उत्तर में चिनाब नदी और दक्षिण में गोदावरी नदी स्थित थी। मोस्ट इंपोर्टेंट है, अगर पूरब की बात आएगी तो हिंडन, पश्चिम की दास्क, उत्तर में चिनाब और दक्षिण में गोदावरी नदी स्थित थी। अब बात कर लेते हैं हड़प्पा के बारे में। यह स्थल मांड मोगरी जिले में रावी नदी के तट पर स्थित था। तो कौन से जिले में था? मांड गोमरी जिले में। मांड गोमरी जिले में रावी नदी के तट पर। भारतीय पुरातत्व विभाग के महानिदेशक सर जॉन मार्शल के निर्देशन पर 1921 में दयाराम साहनी ने इस पुरास्थल की खोज की। तो किसने की थी? राय बहादुर दयाराम साहनी ने की थी, लेकिन किसके निर्देशन पर की थी? तो इसमें जो डायरेक्शन किया था वो किसने किया था? सर जॉन मार्शल ने। और कब की थी? 1921 में की थी। यह sindhu sabhyata का दूसरा सबसे बड़ा स्थल था, यानी हड़प्पा जो था sindhu sabhyata का दूसरा सबसे बड़ा स्थल था। यहाँ से श्रमिकों के आवासों की भी प्राप्ति हुई है। तो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में कि किस sindhu sabhyata के किस स्थान से श्रमिकों के आवासों की प्राप्ति हुई है, तो कहाँ से हुई है? हड़प्पा से। हड़प्पा से स्वास्तिक चिन्ह की भी प्राप्ति हुई है। मोस्ट इंपोर्टेंट, स्वास्तिक चिन्ह की प्राप्ति कहाँ से हुई है? हड़प्पा से। यहाँ से मिट्टी का मूसा तथा अन्नागार भी प्राप्त हुए हैं। क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाता है कि मिट्टी का मूसा और अन्नागार कहाँ से प्राप्त हुए, तो हड़प्पा से। उसके बाद नेक्स्ट है मोहनजोदड़ो। सिंधी भाषा में इसका अर्थ होता है मृतकों का टीला, और ये इसका अर्थ काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है एग्जाम में कि मोहनजोदड़ो का अर्थ क्या होता है, तो मृतकों का टीला। मोहनजोदड़ो की खुदाई 1922 में रखाल दास बनर्जी ने करवाई थी। किसने? रखाल दास बनर्जी ने 1922 में।
यह पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लरकाना जिले में सिंधु नदी के तट पर स्थित है मोहनजोदड़ो, यानी पाकिस्तान के लरकाना जिले में सिंधु नदी के तट पर ये स्थित है। मोहनजोदड़ो से विशाल स्नानागार, तो विशाल स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ है? मोहनजोदड़ो से। और इसमें टी प्रकार की ईंटों का प्रयोग हुआ है। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट कि जो मोहनजोदड़ो से विशाल स्नानागार मिला है इसमें किस प्रकार की ईंटों का प्रयोग हुआ था? तो टी प्रकार की ईंटों का इसमें प्रयोग हुआ था। और मोहनजोदड़ो से सीप का पैमाना भी मिला है, तो सीप का पैमाना भी कहाँ से मिला? मोहनजोदड़ो से। यहाँ से एक मोहर मिली है जिसमें एक पुरुष को योग की पद यानी पद्मासन मुद्रा में बैठा दिखाया गया है। इसे शिव का प्राचीन रूप माना गया है। तो मोहर कहाँ से मिली है जिसमें एक यानी पुरुष को योग की पद्मासन मुद्रा में दिखाया गया है? तो ये भी मोहनजोदड़ो से ही मिली है। और इसके चारों तरफ क्या है? हाथी, बाघ, गैंडा, भैंस और दो हिरण भी चित्रित हैं। मोहनजोदड़ो में विशाल अन्नागार के प्रमाण प्राप्त हुए हैं, जो मोहनजोदड़ो के सभी भवनों में क्या है? सबसे बड़ा है। यहाँ से सूती वस्त्र के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं, यानी मोहनजोदड़ो से सूती वस्त्र के साक्ष्य भी जो है मिले हैं। उसके बाद है कालीबंगा। कालीबंगा का अर्थ होता है काले रंग की चूड़ियों। सो इसका जो अर्थ होता है, तो क्वेश्चन डायरेक्ट एग्जाम में आता है कि भाई कालीबंगा का अर्थ क्या होता है, तो काले रंग की चूड़ियाँ। यह राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में स्थित है, यानी कालीबंगा। और यहाँ से कच्ची ईंटों से बने घर प्राप्त हुए हैं, तो कच्ची ईंटों से बने घर कहाँ से प्राप्त हुए हैं? कालीबंगा से। उसके बाद है चन्हूदड़ो। यहाँ पर सैंधव सभ्यता के बाद झूकर तथा झांकर संस्कृति विकसित हुई। तो क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाएगा कि किस स्थान पर सैंधव सभ्यता के बाद झूकर या झांकर संस्कृति जो है विकसित हुई थी, तो चन्हूदड़ो में। यहाँ आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि चन्हूदड़ो में सैंधव सभ्यता के बाद कौन सी संस्कृति विकसित हुई थी, तो झूकर तथा झांकर संस्कृति। और यहाँ से वृत्ताकार ईंटें भी मिली है, यानी चन्हूदड़ो से जो है वृत्ताकार ईंटें भी प्राप्त हुई हैं। चन्हूदड़ो से प्राप्त कांस्य की बैलगाड़ी तथा इक्का गाड़ी महत्वपूर्ण है। तो जो कांस्य की बैलगाड़ी और इक्का गाड़ी है ये कहाँ से मिली है? चन्हूदड़ो से। और यहाँ से मिली ईंट पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पैरों के निशानों के साक्ष्य भी मिले हैं। नेक्स्ट है रंगपुर। नेक्स्ट है रंगपुर। ये गुजरात में मादन नदी के तट पर स्थित था। कौन सी नदी? मादन नदी। ध्यान रखना है, रंगपुर मादन नदी के तट पर था। रंगपुर व लोथल से धान की भूसी का साक्ष्य मिला है। कहाँ से? रंगपुर और लोथल से। यहाँ से कच्ची ईंटों के दुर्ग भी मिले हैं। तो कहाँ से मिले कच्ची ईंटों के दुर्ग? रंगपुर से। नेक्स्ट है और मोस्ट इंपोर्टेंट लोथल।
सोने के मन के बंदरगाह शहर इसी शहर की विशेषताएं हैं। तो आपको देखिए जो बंदरगाह वाला है वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट कि सिंधु घाटी सभ्यता का एकमात्र जो पत्तन था, जो बंदरगाह था, वो कौन सा था? लोथल था। और ये कितने ही एग्जामों में पूछा जा चुका है, तो ये तो आपको विशेषकर ध्यान रखना है कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो पत्तन था जो वो कौन सा था? लोथल, यानी बंदरगाह कौन सा था? लोथल था। और यहाँ से फारस की मोहरें भी प्राप्त हुई हैं। लोथल की मुद्राओं पर चालाक लोमड़ी, और इसका जो उल्लेख है वो पंचतंत्र में भी मिलता है, का अंकन मिलता है। यह एकमात्र स्थल था जहां मकानों का जो दरवाज़ा था मुख्य सड़क पर खुलता था। तो very most important question direct पूछा जाएगा कि sindhu sabhyata का एकमात्र स्थल कौन सा था जहां पर जो मकानों का दरवाज़ा था वो मुख्य सड़क पर खुलता था, तो कौन सा था? लोथल। चावल का प्रथम साक्ष्य लोथल से ही प्राप्त हुए हैं। जो पहले साक्ष्य वो कहाँ से मिले हैं? लोथल से। तो यहाँ पर ये हमारा सिंधु घाटी सभ्यता के मोस्ट इंपोर्टेंट मैंने टॉपिक आपको बताए हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई हो, और अगर आप इसको रिटर्न में पढ़ना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा हमारे बी मीडिया का, वहाँ से जाके पढ़ सकते हैं। और अगर आप इसका ऑडियो सुनना चाहते हैं तो आप कुकू एफ एम पर जाकर javed ali मेरी प्रोफाइल सर्च कर लीजिए, चैनल का नाम सर्च कर लीजिए Hindi gk tricks, वहाँ से भी आप इसको लिसन कर सकते हैं। तो thank you for watching friends, channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इसको शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।